ये जो पैकेट देख रहे हैं आप, इसमें कुछ तो है खास, क्या देखना चाहेंगे आप? तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। फटाफट इस पैकेट को करते हैं अनबॉक्स, देखते हैं इसके अंदर क्या है। वैसे तो टाइटल से आपको पता चल ही गया होगा, फिर भी बोलना हमारा फ़र्ज़ है। क्या है फ़र्ज़, क्या है फ़र्ज़ है। तो आइए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट बिना किसी देरी के। तो भाई JBL की तरफ से जो Infinity Glide N one twenty earphone थी हमारी, नॉर्मल प्रोडक्ट जो हमने ऑर्डर किया था और उसके बाद जो रिप्लेसमेंट करवाया था, दोनों प्रोडक्ट हमारे ख़राब निकले थे। फ्लिपकार्ट की तरफ से मंगाई थी वो मैंने, उसको हमने करवा दिया था रिफ़ंड। और रिफ़ंड करवाने के बाद जो है मैंने ये ऑर्डर प्लेस किया था, ये है वन प्लस के earphone. जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि एक के साथ एक प्रोडक्ट फ्री है, तो भाई मैं बता देना चाहता हूँ कि इतनी अच्छी कंपनी नहीं है फ्लिपकार्ट। अभी मेरे चार प्रीपेड ऑर्डर जो हैं वो भी नहीं आए हैं, एक महीने से घूम ही रहे हैं। बिग बिलियन डे पे ऑर्डर किए थे और अभी तक जो है घर पे नहीं पहुँचे हैं भाई। और अब उनका कॉल आ रहा है कि वो कैंसिल कर दो, कैंसिल कर दो, ठीक है। तो इतनी अच्छी कंपनी नहीं है जो आपको एक के साथ एक फ्री देगी। इनमें से एक प्रोडक्ट जो है वो मेरे दोस्त का है, तो भाई इसको रखते हैं साइड में और फटाफट इसके फीचर्स जो हैं वो जान लेते हैं जो बॉक्स पे लिखे हुए हैं। अगर मैं बात करूँ इसकी पैकेजिंग की, तो भाई पैकेजिंग इतनी ज़बरदस्त दे रखी है, इतनी ज़बरदस्त दे रखी है, इतनी ज़बरदस्त दे रखी है कि इसके चारों तरफ जो है ना पूरी पन्नी से कवर्ड किया गया है इस पैकेट को। और ये जो पैकेट है ना वो काफ़ी सॉलिड है, मतलब काफ़ी ठोस बोल सकते हो, मतलब समझ जाओ। और अगर मैं इसकी पैकेजिंग को रेट करूँ तो भाई दस में से दस मैं इसको रेट करना चाहूँगा अपने हिसाब से, जैसा मैंने इसको देखा है। आओ तो इसके फीचर्स देखते हैं बॉक्स पे जो लिखे हैं। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है वन प्लस की ब्रांडिंग और साथ में लिखा है one plus bullet wireless Z bass edition river bread. River bread जो है इसका कलर है। भैया हमने तो इसका लाल रंग सुना, ये रिवर ब्रेड कौन सा हुआ है वो है ना पता, बाकी भैया खोलने के बाद पता चलेगा। तो भाई साइड में देखो कुछ नहीं लिखा हुआ है, बाकी पीछे की तरफ जो है वो कुछ फीचर्स दिए हैं तो उनकी बात कर लेते हैं। पहला जो दिया है वो दिया है बेस बूस्ट। बेस बूस्ट का मतलब यहाँ पर यह है जो इनका रेगुलर एडिशन था वन प्लस वायरलेस का, तो उसके जो बेस को जो है इन्होंने इन्हेंस कर दिया है इस वाली earphone में। तो वो भाई sound quality जब चेक करेंगे तब देखेंगे कि सच में इन्हेंस हुआ है या नहीं हुआ है। ओवरऑल जो बैटरी लाइफ दी है वो सेवनटीन आवर की बैटरी लाइफ दी है इसमें। जो रेगुलर एडिशन था उसमें जो है ट्वेंटी आवर की बैटरी लाइफ थी। इसकी भी हम बात करेंगे वीडियो के एंड में। तो तीसरा जो पॉइंट है भाई वो है वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंट। तो इसका मतलब ये है जैसे कि आप कभी-कभी नहाते नहीं हो या जिम जाते हो या डांस वगैरह करते हो तो जो उसमें पसीना आता है या फिर थोड़ी मोड़ी जो बारिश पड़ती है उसमें भाई किसी का छम छम करने को जी कर जाता है, तो उससे ये ना ख़राब नहीं होगी। भाई ये जो चौथा पॉइंट है ना ये भाई मेरे को सबसे बढ़िया लगा, क्योंकि इसमें भाई ये लिखा है कि चार्ज फॉर दस मिनट और इन्जॉय फॉर दस घंटे। तो भैया अगर दस मिनट चार्ज कर लिया तो दस घंटे तक मौज मारो, चार्ज करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो पांचवा पॉइंट जो है वो है भाई क्लियर एंड स्टेबल कॉल्स। अगर आप बंदी वगैरह से बात करते हो भाई अपनी तो आपको बहुत साफ सुनाई देगा। और अगर लड़की कोई वीडियो देख रही है, अगर वो अपने बंदे से या अपने घर वालों से किससे भी आप बात कर सकते हो, जिससे भी आप बात कर रहे हो, तो भाई क्लियर टॉक सुनाई देगी एकदम मज़ेदार। भाई लास्ट पॉइंट जो है वो है आपका magnetic control. Magnetic control का मतलब यह है भैया ऑन ऑफ जो होगी वो मैग्नेट से हो जाएगी। भैया नीचे जो लिखा है ना इसका प्राइस लिखा हुआ है टू थाउजेंड वन हंड्रेड और नब्बे रुपया। तो भाई ये जो मैंने इतने की नहीं मंगाई है, मैंने जितने की मंगाई है वो मैं अभी बता दूंगा आपको कितने की मंगाई है, तो आप इंतजार करो। तो आइए भाई फटाफट करते हैं इसकी भी चीरा फाड़ी शुरू, यानी कि unboxing. इस पैकेट के पीछे जो है भाई वो सिर्फ मेरे earphone है। आप पैकेजिंग देख लो, इसकी पैकेजिंग देखो कितनी अच्छी तरीके से कर रखी है। बाकी इसको थोड़ी देर के लिए रखते हैं साइड में, बात करते हैं और क्या है इसके अंदर। तो ये एक छोटी सी रेड कलर की पैकेजिंग और दी है, चलिए इसको भी खोल कर देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो सबसे पहला इनाम जो इसके अंदर से निकला है वो निकला है टाइप सी केबल चार्ज करने के लिए। दूसरा इनाम निकला है भैया रेड केबल क्लब, ये कोई कार्ड है जिससे कुछ होता है, वारंटी वारंटी एक्सटेंड होती होगी, देख लेना कहीं लगा के। तो तीसरा इनाम जो इसमें निकला है वो निकला है वन प्लस वालों का ग्रंथ। तो जो इसको पढ़ना चाहता है भाई वो पढ़ ले, वरना इसको इज्जत से साइड में रख दो। तो आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट इनाम है ईयर टिप्स, साइज के हिसाब से यूज़ कर लेना भाई। तो इन सबको करते हैं भाई साइड में। अब आ जाते हैं इसके ऊपर। ये देखिए भाई पैकेजिंग तो काफ़ी अच्छी दी गई है इसकी। भाई इसको मैंने ख़रीदा था फ्लिपकार्ट से इलेवेंथ ऑफ नवंबर को। आज थर्टीथ ऑफ नवंबर है, करीब नाइनटीन टू ट्वेंटी डेज़ जो है मेरे को इसको हो गए हैं यूज़ करते हुए। तो मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आपको ये परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अपने प्राइस रेंज पे ये अच्छा है या नहीं है। तो सबसे पहले जो है हम इसके चुंबकीय प्रभाव के बारे में बात कर लेते हैं। magnet control का मतलब ये नहीं है भैया कि आप घर वाली चुंबक उठा के जो लोहा चिपकाते रहते हो आप रास्ते में, वो उठा के उससे कंट्रोल करने लग जाओ। इसमें खुद एक magnet control दिया है भैया, एयरपोर्ट को हटाना तो ये ऑन हो जाएगी, एयरपोर्ट को लगाना वापस तो ये ऑफ हो जाएगी। वायर की बात करें तो भाई वायर जो है वो इसका क्वालिटी वाइज तो काफ़ी सही है, इन्फिनिटी से तो काफ़ी ज़्यादा सही है। कलर आपको दिख ही गया होगा, ये रेड कलर का है और इसके ऊपर जो है ना रेड टाइप की स्ट्रिप्स ही हैं काफ़ी सारी। इस वाले मॉड्यूल की अगर हम बात करें तो इस पर सिर्फ वन प्लस की ब्रांडिंग दी है और कुछ नहीं दिया हुआ है। नेकबैंड जो है वो इसका काफ़ी फ्लेक्सिबल है और आप देख सकते हैं, इसमें खुद ही देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा फ्लेक्सिबल है और गले के ऊपर जो है एकदम से आपकी गर्दन के ऊपर जो है ना बिल्कुल सांप की तरह लिपट जाएगा। इस वाले मॉड्यूल के अंदर भाई तीन बटन दिए गए हैं। पहले ये जो बटन है ये वॉल्यूम डाउन करने के लिए है जिस पे माइनस लिखा हुआ है, प्लस जिस पे लिखा हुआ है वो वॉल्यूम अप करने के लिए है। बीच में जो ये बटन दिया गया है वो पावर का बटन है, ऑन और ऑफ करने के लिए दिया गया है इसको। साइड में ही इसके माइक्रोफोन दिया हुआ है छोटा सा। जो रेगुलर एडिशन था उस पर यहाँ पर जो है एक छोटा सा और मॉड्यूल टाइप बना रखा था जिसमें क्विक स्विच का ऑप्शन था और माइक्रोफोन का ऑप्शन था, बट इसमें जो है माइक्रोफोन यहाँ पर दे दिया है और क्विक स्विच का ऑप्शन नहीं है। और साइड में भाई इसके टाइप सी चार्जर पोर्ट है।
मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं तो मैंने इसको जो है वो 19 से 20 दिन यूज़ किया है। तीन चीज़ों के बारे में जो है वो बताऊंगा, एक तो बैटरी लाइफ, दूसरा sound quality और तीसरा जो है वो प्राइस के बारे में। तो बैटरी लाइफ की अगर मैं बात करूँ तो भाई इसको मैंने 17 घंटे तो कंटिन्यूस यूज़ नहीं किया है कि जो मैं पता लगा पाऊँ, बट हाँ डेली मैं इसको 3-4 घंटे यूज़ करता था और मैंने 4 से 5 दिन तक इसको चलाया है, ठीक है, फुल बैटरी पे। तो अप्रोक्सीमेटली 17 से 18 घंटे जो है ये टाइम देती है, बैकअप देती है बैटरी एक बार फुल चार्ज होने के बाद। जो रेगुलर एडिशन था उसमें भाई बैटरी लाइफ जो है वो 20 घंटे की है, तो वो इससे थोड़ी सी ज़्यादा है, बट कोई नहीं, बैटरी के मामले में ये काफ़ी सही है। आपको जो नॉर्मल ईयरफोन 7-8 घंटे का बैकअप देती हैं उससे तो कहीं ज़्यादा दे रही है ये बैकअप। तो भाई सेकंड पॉइंट है sound quality. Sound quality की अगर मैं बात करूँ तो मैंने जो है अपने दोस्त का रेगुलर एडिशन जो है वन प्लस का वो यूज़ किया था, तो उसमें जो है भाई वॉल्यूम और बेस दोनों के दोनों जो है भाई इक्वल एंड परफेक्ट कॉम्बिनेशन के अंदर दिए हुए हैं। काफ़ी अच्छी साउंड थी उसकी भी। अब आ जाते हैं इस बेस एडिशन के ऊपर। तो बेस एडिशन जो इन्होंने बनाया था वो इसीलिए बनाया था कि इसमें बेस और वॉल्यूम ज़्यादा होगी, तो ऑब्वियसली इसमें बेस और वॉल्यूम उससे कहीं ज़्यादा है। अगर आपको बेस पसंद है, गाने सुनना पसंद है तो भाई आपको परचेज़ कर सकते हैं। इसमें बेस और साउंड दोनों ही बहुत ज़्यादा हैं। हालांकि इसकी 95% वॉल्यूम से ऊपर थोड़ा सा डिस्टोर्शन आपको फील हो सकता है किसी किसी सॉन्ग के अंदर। बेस जो है इसका भाई इन्हेंस्ड मिलेगा आपको, वॉल्यूम भी आपको इन्हेंस्ड मिलेगी। वीडियो को पूरा देखना। वीडियो के एंड में जो है मैं माइक से रिकॉर्ड करके जो है ईयरफोन की जो साउंड आ रही है क्वालिटी वो मैं चेक करा दूँगा आपको। जैसा भी उसमें आएगा, मतलब इतना क्लियर तो आपको नहीं सुना पाएगा कि एक्चुअली में कैसा फील हो रहा है, बट हाँ थोड़ा बहुत आपको आइडिया लग जाएगा उससे, तो उसको देख के जाना एंड में। तीसरी चीज़ जो है वो है प्राइस। प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो भाई ये इक्कीस सौ नब्बे रुपये का है और ऑफ़र जब सेल वगैरह चल रही होती तो ये दो हज़ार रुपये, उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये का हो जाता है। और अगर आपके पास कोई कार्ड वगैरह है तो उस पर भी आपको दस परसेंट छूट, अप्रॉक्स अट्ठारह सौ के करीब का जो है ये पड़ जाता है। तो मैंने इसे अट्ठारह सौ में ही मंगाया था फ्लिपकार्ट से और अभी तक मैं यूज़ कर रहा हूँ, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। बहुत ही जेन्युइन earphone है और बहुत ही अच्छी earphone है। अगर आपके पास जो आप नौ सौ, हज़ार या बारह सौ, तेरह सौ की जो भी earphone ख़रीदते हो, अगर थोड़े बहुत पैसे और लगा के अगर अट्ठारह सौ तक का बजट है आपके पास तो भाई इससे बेस्ट earphone जो है आपको दो हज़ार के अंडर में नहीं मिलेंगी। और ये जो है मैं प्रीफर करूँगा कि भाई अगर आपके पास पैसे हैं, इतना आपका बजट है तो आप ज़रूर इस पर जाएं, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाकी अभी साउंड जो है वो सुन के जाना, sound quality. धन्यवाद।
ਗੱਲਾਂ ਮਾਰਦਾ ਏ ਰਾਂਝਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ।